आपकी स्क्रीन पर एक फोटो दिख रही होगी और इनका नाम है mukesh sahni। और बिहार की राजनीति में आप लोग इनका नाम सुनते रहते होंगे। आप लोगों ने जब बिहार के विधानसभा चुनाव हो रहे थे उसके पहले आप देखिए जो तेजस्वी यादव हैं, इन्होंने इन्हें मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री का पद भी ऑफर किया हुआ था। तो आप समझ सकते हैं कि बिहार की राजनीति में कुछ तो इनका वोट बैंक होगा, तब तो इन्हें उप मुख्यमंत्री का पद देने की बात हो रही थी। उसके बाद आप देखिए कि इनका तेजस्वी के साथ गठबंधन नहीं हो पाया अंत में, और ये बीजेपी यानी कि एनडीए के साथ चले जाते हैं और विधानसभा, बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं। और जिसमें आप देखें कि, कि इनकी पार्टी को, वीआईपी को 4 सीटें मिली हुई थी, जिसमें आप देखेंगे कुछ समय पहले एक विधायक की इनकी मौत हो चुकी है और जो 3 विधायक रह गए थे mukesh sahni की वीआईपी पार्टी के, उन्होंने बीजेपी का दामन थाप लिया है। यानी कि mukesh sahni के पास, उनकी पार्टी के पास विधानसभा, बिहार विधानसभा में कोई सदस्य नहीं रह गया। और इसीलिए आप देखिए इनकी चर्चा काफी हो रही है। तो आज हम लोग एक सन ऑफ मल्लाह भी अपने आप को कहते हैं, तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। और याद रखिए ये पटकथा, mukesh sahni की पटकथा उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के समय से ही लिखी जाने लगी थी। और आप देखिए विधान, उत्तर प्रदेश विधानसभा में जिस तरह से इन्होंने अपने उम्मीदवार उतारे और बीजेपी पर जिस तरह से हमला बोला, एक तरफ आप देखिए बिहार में ये गठबंधन में है, बीजेपी में, बीजेपी के शासनकाल में एक तरह से आप कह सकते हैं मंत्री हैं, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं, और उसमें आप देखिए उस सरकार में ये मंत्री हैं और दूसरे राज्य में जाकर चुनाव लड़ते हैं और अपने गठबंधन सहयोगी है उनके खिलाफ ये बोलते हैं। फिर आप देखिए कि ये कुछ और बोलते गए, तो आप समझ सकते हैं कि बीजेपी को कहाँ हजम होता। तो इसी को लेकर आप समझ सकते हैं कि इन्हें अब मंत्री पद कब तक रहता है ये तो समय बताएगा। तो आपकी स्क्रीन पर दिख भी रहे होंगे, ये भी आप देख लीजिए, mukesh sahni है। और आपको बता दूं इनकी कहानी बड़ी दिलचस्प है, इसलिए बता रहा हूं। और बिहार को एक बार देख लीजिए, ये आप देखेंगे बिहार आपको दिख रहा होगा, इसकी राजधानी पटना है। अगर बिहार विधानसभा में हम लोग बात करें सीटों की, तो आपको मालूम होना चाहिए कि विधान, बिहार विधानसभा में सीटें हों चाहे फिर आपका इसकी राजधानी पटना है, ये मालूम होगा आप लोगों को। और यहाँ लोकसभा सीटों की बात करें, राज्यसभा सीटों की बात करें, तो आप देखेंगे विधानसभा में 243 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं, और काउंसिल यानी कि विधान परिषद है उसमें 75 सीटें हैं, विधान परिषद भी है यहाँ, उसमें 75 सीटें हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं mukesh sahni के बारे में। तो इनकी बात करें तो mukesh sahni का जन्म कब होता है? 31 मार्च 1981 में होता है। और जानकारी के मुताबिक ऐसा भी माना जाता है कि बिहार के दरभंगा जिले के सुपौल बाजार में इनका जन्म हुआ था, रहने वाले हैं। इनके पिता का नाम जितन साहनी और माता का नाम मीना देवी। और कहते हैं कि परिवार की इनकी आर्थिक आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होने के कारण mukesh sahni केवल आठवीं तक पढ़ाई किए हुए हैं और ये उन्नीस, अठारह, उन्नीस साल की उम्र में मुंबई चले जाते हैं। और मुंबई के बाद आप देखेंगे शुरुआत में एक जनरल स्टोर में काम करते हैं, सेल्समैन की नौकरी भी करते हैं। इसके बाद आप देखेंगे मुकेश एक मजदूर के रूप में बॉलीवुड में डे, सेट डिजाइन का काम भी करने लगते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कुछ समय के बाद mukesh sahni bihar की राजनीति में एंट्री करते हैं। mukesh sahni के सामाजिक जीवन में पदार्पण करने की कहानी दिलचस्प है। एक बार साहनी एक विवाह में शामिल होने के लिए बिहार आए और लोगों ने उनसे कहा कि आपने अपने नाम और पैसा कमा लिया, अब समाज के लिए कुछ करिए। यह बात mukesh sahni को मन में अटक गई कहते हैं। उन्होंने सन 2000 में अपने समाज और समुदाय के बारे में सोचना शुरू किया। काफी विचार करने के बाद उन्होंने साहनी समाज कल्याण संस्था की स्थापना की। इसके दो दफ्तर खोले थे शुरुआत में, और एक दरभंगा में और दूसरा आप देखेंगे पटना में। इस संस्था के माध्यम से वह लोगों को अच्छी तरह से शिक्षित और एकजुट करने का प्रयास करने लगे। उन्होंने लोगों से राजनीति में रुचि लेने की अपील की और लोगों को राजनीतिक रूप में रूप से लाभबंद करने का प्रयास किया। साल 2005-15 में उन्होंने निषाद विकास संघ नाम की एक और संस्था की स्थापना की। इस संगठन के माध्यम से अपने समुदाय के लोगों को जिलेवार रूप में एकजुट करने का काम करने लगे। और आप देखिए अपनी जाति का एक तरह से कहिए नेता बन जाते हैं। विका फिर आप देखेंगे विकासशील इंसान पार्टी का वीआईपी का गठन करते हैं। बिहार में मछुआरों और नाविकों की जाति में अपने मल्लाह, सहनी और निषाद बिंद जैसी अति पिछड़ी जातियों की अच्छी खासी आबादी है। और राज्य की 10 से 15 लोकसभा सीटों पर यह हार, हार जीत का फैसला भी करते हैं। और 2014 में इन्होंने दरभंगा के राज मैदान में एक बड़ी रैली की और इस रैली में मल्लाह समाज के लाखों लोग शरीक हुए, यानी कि शामिल हुए। बिहार में मल्लाह समाज का कोई बड़ा नेता नहीं होने होने और mukesh sahni की बढ़ती लोकप्रियता के कारण राजनीतिक महकमे में हलचल मच गई। और mukesh sahni की राजनीतिक जीवन में बड़ा मौका तब आया जब जातीय फैक्टर और mukesh sahni की बढ़ती हुई लोकप्रियता के कारण नरेंद्र मोदी की नजर इन पर पड़ी और मोदी ने लोक 2014 की लोकसभा चुनाव में mukesh sahni को स्टार प्रचारक के रूप में शामिल किया। और 2015 में आप देखेंगे कि बिहार विधानसभा चुनाव में भारतीय जन, जनता पार्टी के चुनाव प्रचार किया था इन्होंने। हालांकि मल्लाह जाति को अनुसूचित जाति की श्रेणी में शामिल करने के वादे को ना पूरा होने के कारण उन्होंने भाजपा को छोड़ दिया था। साल 2018 में उन्होंने विकासशील इंसान पार्टी का गठन करते हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में यह महागठबंधन में शामिल हो जाते हैं, यानी कि तेजस्वी बाबू के साथ बात करें, लालू आरजेडी की पार्टी का, की बात कर रहे हैं। उन्होंने तीन लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ा, लेकिन एक भी सीट नहीं जीत पाए। वर्तमान में विधानसभा विकासशील के केवल आप देखेंगे चार विधायक थे, जिनमें से तीन बचे हुए थे और तीन भी आज के बाद वो भी चले गए, बीजेपी में शामिल हो गए। और वर्तमान में आप देखेंगे बिहार विधानसभा में विकासशील तो इनकी एक महागठबंधन की तरफ से इन्हें एक बार मुख्यमंत्री, कई बार मुख्यमंत्री पद का ऑफर मिला। ये 2020 के पहले की बात कर रहे हैं, जब चुनाव नहीं हुए थे। फिर आप देखेंगे 2020 में बिहार चुनाव चुनाव से पहले mukesh sahni महागठबंधन का हिस्सा थे, लेकिन सीट बंटवारे में असहमति के बाद वह एनडीए के साथ चले गए और mukesh sahni की पार्टी को एनडीए ने 11 सीटें दी थी, इसमें चार सीटों पर उन्होंने जीत दर्ज की थी। सन ऑफ मल्लाह कहे जाने वाले सहनी को चुनाव परिणाम आने के बाद तेजस्वी यादव ने उप मुख्यमंत्री बनाने का ऑफर दिया था, लेकिन मुकेश ने उठे ठुकरा दिया था और नीतीश के साथ एनडीए में शामिल थे वो लोग। और नीतीश सरकार में विकासशील इंसान पार्टी इंसान पार्टी वीआईपी के अध्यक्ष mukesh sahni को मंत्री बनाया गया था, लेकिन जिस सीट से चुनाव लड़ रहे थे उसमें हार गए थे। ठीक है, फिर भी आप देखिए, आप सभी जानते हैं कि मंत्री बनने के लिए आपको विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य होना चाहिए, तो ये विधान परिषद के जरिए मंत्री बने, किसमें? बिहार में। तो यही कहानी अभी तक रही है इनकी। और आप देखिए कि उत्तर प्रदेश में गए हुए थे, लेकिन उत्तर प्रदेश में इनका कोई खास प्रभाव नहीं रहा, समझ रहे हैं आप। और अभी तक जो इनके हाथ था वो भी चला गया। अब ये क्या करते हैं आगे, क्या नहीं करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और इसीलिए आप लोगों से कहते हैं कि देखिए, राजनीति में किसी का भरोसा नहीं है, कब कौन किस पार्टी में शामिल हो जाए, कहाँ चला जाए, पता ही नहीं चलता है। ठीक है, चलिए खैर, आप लोग पढ़ते रहिए, आप लोग देखते रहिए, राजनीति का मजा लेते रहिए। और मुझे लगता है कि आज की राजनीति आप लोग कॉमेडी की तरह देखा करिएगा, कॉमेडी की ज़रूरत ही नहीं आजकल अगर आप लोग राजनीति को देख रहे हैं तो। ठीक है।